नमस्कार, राज्यसभा टीवी के कार्यक्रम Khas Mulakat में आपका स्वागत है। इस एपिसोड में हम चर्चा करने जा रहे हैं देश में कृषि शिक्षा की दिशा के बारे में, और हमारे खास मेहमान हैं भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद में कृषि शिक्षा के उप महानिदेशक Dr. Arvind Kumar, जो कृषि शिक्षा के क्षेत्र की देश की बहुत जानी मानी हस्ती हैं। डॉक्टर साहब, हम बातचीत शुरू करेंगे। जब कृषि शिक्षा की बात आती है तो जैसे खेती हमारी रीढ़ है अभी भी, और जीडीपी में उसका कंट्रीब्यूशन भले कम हो, लेकिन जब लोगों की निर्भरता की बात आती है तो आधी आबादी अभी भी खेती पर निर्भर है। और ये जो खेती में जहाँ तक हम पहुँचे हैं वहाँ कृषि शिक्षा और अनुसंधान इन दोनों की बदौलत पहुँचे हैं, इनका बड़ा भारी योगदान रहा है। तो जब बात करें हम कृषि शिक्षा की तो पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय, जहाँ की आपने जहाँ से अपनी शुरुआत की, लंबा समय दिया, वो पहला विश्वविद्यालय खुला, उसके पहले कॉलेजेस थे। तो हम अभी तक जो पहुँचे हैं कृषि शिक्षा में, वो आ, क्या किस तरह से हमारा सफ़र रहा?
देखिए, आपने अभी बिल्कुल ठीक कहा कि हमारी कृषि देश की रीढ़ है और सुदृढ़ कृषि के लिए एक सुदृढ़ कृषि शिक्षा का होना ज़रूरी है, क्योंकि अगर हमारी कृषि शिक्षा गुणवत्ता युक्त नहीं होगी, उसमें समय-समय पर जो सुधार आवश्यकताएँ नहीं किए जाएँगे, उसमें इन्वेस्टमेंट नहीं होगा, तो निश्चित रूप से हम कृषि को भी उतनी शक्ति प्रदान नहीं कर सकते हैं।
जी। जी।
ख़ास तौर से भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद में कृषि शिक्षा का एक अलग ही विभाग है और इसका उद्देश्य है कि हम जो हमारे विश्वविद्यालय हैं देश भर में, विभिन्न राज्यों में, वहाँ पर किस प्रकार से कृषि शिक्षा का सुदृढ़ीकरण किया जाए, एक रूपता लाई जा सके और क्वालिटी एश्योरेंस, मुख्य बात है कि हमारा एश्योरेंस होना चाहिए कि हम क्वालिटी की गुणवत्ता दे रहे हैं, शिक्षा दे रहे हैं।
जी।
इस विषय पर विशेष रूप से हमारा प्रयास रहता है। आपने ठीक ही कहा कि हमारे देश में सबसे पहले जो विश्वविद्यालय स्थापित हुआ 1960 में, वो गोविंद वल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय पंतनगर के नाम से आज स्थित है और ये पहला विश्वविद्यालय था जो कि लैंड ग्रांट पैटर्न यूएस के उसके बेस पर ये विश्वविद्यालय बना, क्योंकि लैंड ग्रांट सिस्टम के बेसिस पर जो विश्वविद्यालय उस समय बनाए गए, इनका मुख्य उद्देश्य ये था कि ये मल्टी डिसिप्लिनरी शिक्षा प्रदान कर सकें और फॉर्म आधारित यानी ज्ञान जो है वो प्रैक्टिकल उसका अप्रोच होना चाहिए और डिफरेंट बेसिक साइंस या डिफरेंट सब्जेक्ट हैं उनका सभी का समावेश होना चाहिए और इस प्रकार की व्यवस्था हो जिससे कि किसानों को अधिक से अधिक उस शिक्षा का लाभ मिल सके।
जी।
इसी क्रम में देश के विभिन्न राज्यों में राज्य सरकारों द्वारा कृषि विश्वविद्यालय स्थापित किए गए। आज देश में इकहत्तर कृषि विश्वविद्यालय स्थापित हो चुके हैं। इसमें हमारे राजकीय कृषि विश्वविद्यालय भी हैं और पांच हमारी डीम्ड यूनिवर्सिटी हैं, जिसमें कि Indian agricultural research इंस्टीट्यूट है, जहां पर हम आज हैं, national dairy research institute Karnal में है, Indian veterinary research institute Izatnagar में है और central institute of fisheries education Mumbai में है।
जी।
और इसके अतिरिक्त एक और डीम्ड विश्वविद्यालय है जिसका कि नाम है सियास्ट इलाहाबाद में, वो स्टेट का हमारा डीम्ड यूनिवर्सिटी है। तो इस प्रकार से पांच हमारी डीम्ड यूनिवर्सिटी हैं और दो केंद्रीय विश्वविद्यालय भी भारत सरकार द्वारा स्थापित किए गए हैं, जिसमें एक केंद्रीय विश्वविद्यालय इम्फाल में, सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी इम्फाल, और दूसरा अभी हाल में Rani Lakshmibai central agricultural university Bundelkhand region में झांसी में स्थापित किया गया है। तो इस प्रकार से आज हमारे देश में कृषि शिक्षा का बहुत बदलाव आया है। ख़ास तौर से आज़ादी के बाद में जो हमारी एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी सिस्टम बना है और उसमें जो ट्रिनिटी ऑफ फंक्शंस है, विशेष रूप से कृषि शिक्षा में हमारा टीचिंग, रिसर्च और एक्सटेंशन एजुकेशन, ये तीनों साथ साथ कार्यक्रम चलाए जाते हैं। ये इसके विशेष रूप से विशेषता है। टीचिंग के साथ साथ जो रिसर्च हमारी बेस्ड एजुकेशन है, जो हमारे विभिन्न परियोजनाएं हैं, विभिन्न फसलों में या विभिन्न आपके विषयों में जो शोध कार्यक्रम हो रहे हैं उन पर आधारित शिक्षा और उसके जो हमारे परिणाम आते हैं वो किस प्रकार से किसानों को त्वरित गति से पहुंचाए जाएं, तो ये ट्रिनिटी ऑफ फंक्शंस जो हैं ये हमारे कृषि विश्वविद्यालयों के हैं। और कृषि विश्वविद्यालयों का दायित्व होता है कि किसानों को जैसे कि उन्नत किस्म के बीज उपलब्ध कराना।
जी।
पंतनगर विश्वविद्यालय बीज के लिए जाना जाता था, तराई विकास निगम उस समय उसका नाम होता था, उत्तर प्रदेश बीज एवं तराई विकास निगम अब तो उत्तराखंड में आ गया है।
जी।
तो इसी प्रकार से विभिन्न विश्वविद्यालयों में जो हमारे ब्रीडर सीड हैं उनको बनाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण योगदान देश में दिया है, जिसकी वजह से आज हमारी देश की अर्थव्यवस्था सुदृढ़ है और आज हम गर्व से कह सकते हैं कि आज हम खाद्यान्न उत्पादन में आत्मनिर्भर हैं। दो सौ चौंसठ मिलियन टन हम खाद्यान्न का उत्पादन कर रहे हैं। इसमें हमारे विश्वविद्यालयों का बहुत बड़ा योगदान है और इन विश्वविद्यालयों में भी कृषि शिक्षा का जो हमारे युवक युवतियां आई हैं उनका बहुत बड़ा योगदान है।
सर, जो आपने बहुत बढ़िया बात कही और ये इसीलिए शायद कहा जाता है कि जो हरित क्रांति की जो बुनियाद रखी वो भी विश्वविद्यालयों से ही रखी गई।
जी, विश्वविद्यालयों से ही आई है।
तो सर, जब हम बात करते हैं अपने कृषि शिक्षा की तो जो आ, हमारे आ, मतलब जिससे हम तुलना करते हैं बार बार, चीन और भारत के जो कृषि शिक्षा की जो व्यवस्था है, इनमें आपके हिसाब से किस तरह का जो है?
देखिए, हमारे भारत में जो हमारे कृषि विश्वविद्यालय हैं वो एक तरह से अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। बाकी हमारे जो चाइना या दूसरे कंट्रीज में हैं वहाँ पर कंपोजिट विश्वविद्यालय हैं, जहाँ पर कि दूसरे विषयों में भी शिक्षा होती है, एग्रीकल्चर में भी उसी के साथ होती है। लेकिन हमारे देश में केवल कृषि और कृषि विषयों से आधारित ही विश्वविद्यालय हैं, क्योंकि कृषि में बहुत सारे विषय आते हैं। कृषि का मतलब एक ही विषय नहीं है। कृषि में आज हमारे देश में बारह फैकल्टी, बारह संकाय हैं और इसके साथ ही साथ मास्टर लेवल पर हमारे पचानवे पचानवे सब्जेक्ट आते हैं और पीएचडी लेवल पर पचासी सब्जेक्ट आते हैं। बहुत बृहद एरिया है और इसमें चाहे हमारा एग्रीकल्चर के साथ साथ हॉर्टिकल्चर है, फिशरीज है या होम साइंस है, एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग है, वेटनरी साइंसेस है, सारी एजुकेशन जो कि पूरा हमारा समावेश है, सारी चीज़ें इसमें आती हैं जो हमारे रूरल एरिया से जुड़े हैं, जहाँ पर कि हमारा किसान को बेनिफिट पहुँच सकता है, जहाँ पर हमारा रूरल सेक्टर को बेनिफिट पहुँच सकता है, वो सारी एजुकेशन हमारे इस कृषि शिक्षा से जुड़े हुए हैं।
मतलब लगभग सारी चीज़ों का एक तरह से समावेश है। जी तो डॉक्टर साहब, जो हमारे जो विश्वविद्यालय हैं कृषि के, ये अलग अलग इलाकाओं में, अलग अलग कृषि जलवायु क्षेत्रों में है, राज्यों में है, और वहाँ की लोकल नीड्स को भी वो देखते हैं।
राज्यों में है।
एक चीज़ डॉक्टर साहब जानना चाहेंगे आपसे कि जब आज़ादी मिली और जब पहला विश्वविद्यालय खुलने के बाद काफ़ी समय तक ये देखा गया कि जो लड़कियाँ जो है कृषि शिक्षा उनके लिए पसंदीदा विषय नहीं था, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि कुछ राज्य तो ऐसे हैं जहाँ जो कृषि विश्वविद्यालयों में लड़कियाँ लड़कों से भी ज़्यादा हो गई हैं।
जी जी।
हिमाचल में ये देखने को मिला है। ये ये किस तरह के बदलाव, इसको किस रूप में ले रहे हैं डॉक्टर साहब?
देखिए, ये बदलाव मैं बहुत अच्छा बदलाव मान रहा हूँ कृषि शिक्षा में।
जी
मुझे याद है कि आज से करीब पैंतीस साल पहले जब हमारा कृषि शिक्षा का कार्यक्रम शुरू किए गए थे देश में, पैंतीस चालीस साल पहले, उस समय लड़कियाँ हमारे एग्रीकल्चर में नहीं आती थी।
जी।
और उन्नीस सौ चौहत्तर में मुझे याद है केवल एक गर्ल स्टूडेंट ने एडमिशन लिया था और उस समय हम लड़कियों को सोचते थे कि एग्रीकल्चर में आने का उनका क्या अभिप्राय होगा, क्या उनका प्रयोजन होगा। लेकिन आज मुझे इस बात की खुशी है कि आज हमारे देश में राष्ट्रीय स्तर पर इकतालीस प्रतिशत गर्ल स्टूडेंट आ गई हैं और इतना बढ़ चढ़ के लड़कियां एग्रीकल्चर एजुकेशन में हिस्सा ले रही हैं और अच्छे टैलेंटेड गर्ल्स आ रही हैं, जो कि हमारी, क्योंकि आप जानते हैं कि कृषि में भी जो हमारी गर्ल्स का, वोमेन का बहुत बड़ा रोल है। जो हमारे बहुत सारे कार्य हैं कृषि के वोमेन करते हैं और उनको दक्ष करने के लिए हमारा ज़रूरत है कि हमारी वोमेन पावर हो। तो हमारी वोमेन एम्पावरमेंट होने से कृषि और कृषि के क्षेत्र में, केवल कृषि के क्षेत्र में ये नहीं है कृषि शिक्षा में ही बढ़ावा मिलेगा, सारे क्षेत्र में, क्योंकि जब ये हमारे विभिन्न समाज के विभिन्न क्षेत्रों में जाएंगे तो निश्चित रूप से कृषि को बढ़ावा मिलेगा।
जी।
तो ये बहुत अच्छा बदलाव आया है। और आपने सही कहा, कुछ विश्वविद्यालयों में जैसे हिमाचल प्रदेश में पचपन प्रतिशत से भी ज़्यादा हो गई हैं, उत्तराखंड में बहुत सारी हो गई हैं। और हमने ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में इसीलिए जो हमारे महिलाओं के लिए गर्ल्स हॉस्टल भी सेंट्रल स्कीम से एजुकेशन डिवीज़न ICAR से प्रोवाइड किए हैं।
जी, मतलब ये आप लोगों का भी कोशिश ये है कि जो बालिकाएं हैं वो शिक्षित हों। और डॉक्टर साहब, ये जब बात आती है एजुकेशन की, जो हमारे पाठ्यक्रम है, पाठ्यक्रमों में भी समय के साथ बहुत सारे बदलाव आया, इस पर हम आगे चर्चा करेंगे।
जी।
लेकिन डॉक्टर साहब अभी जानना चाहते हैं कि जो इस समय जो प्रैक्टिकल एस्पेक्ट जो शिक्षा का है, जैसा कि नगर में देखने को मिलता है कि हर जो छात्र को कुछ ज़मीन दी जाती है जिसमें उसको परफॉर्म करके दिखाना होता है जो है, तो इस तरह का जो प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है, क्या यह सारे विश्वविद्यालयों में है या चुनिंदा विश्वविद्यालयों में ये चीज़ है?
जी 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 जी। जी देखिए, हमने ख़ास तौर से कृषि शिक्षा में अधिक से अधिक प्रयोगात्मक जानकारी विद्यार्थियों को मिल सके, इसके लिए प्रैक्टिकल कंपोनेंट का टोटल क्रेडिट बढ़ाया है। इसी के साथ साथ जो फोर्थ डीन्स कमेटी बनाई गई, उसमें एक हमने पाठ्यक्रम रखा जिसका नाम था एक्सपीरियंशियल लर्निंग।
जी जी।
एक्सपीरियंशियल लर्निंग का मतलब है कि हमारे हैंड्स ऑन ट्रेनिंग विद्यार्थियों को देना, यानी कि जो भी प्रोडक्शन से लेके मार्केटिंग तक पूरा चेन में वो काम करते हैं। और इसमें हमने आज देश में तीन सौ पचानवे एक्सपीरियंशियल लर्निंग यूनिट स्थापित की हैं, जिससे विद्यार्थियों को उस क्षेत्र में पूरा ज्ञान हो जाता है। और एक कॉलेज में कम से कम दो ऐसी एक्सपीरियंशियल यूनिट हमने स्थापित की हैं और कुछ जगह अभी बारहवीं पंचवर्षीय योजना में भी स्थापित करने का हमारा उद्देश्य है। इनसे जैसे कि हाईटेक हॉर्टिकल्चर की हम बात करते हैं, या हम अप्रैल मैन्युफैक्चरिंग की बात करते हैं होम साइंस में, या हम बायो फर्टिलाइज़र मैन्यु उसका बात करते हैं। सभी क्षेत्रों में, हमारे डेयरी सेक्टर में भी, हमारे एनिमल साइंस में भी, सभी क्षेत्रों में जो एक्सपीरियंशियल लर्निंग हमने, यानी कि एंटरप्रेन्योरशिप स्किल विद्यार्थियों को किस प्रकार से मिल सके। आज हमारा उद्देश्य ये भी है कि जो विद्यार्थी हमारा गांव की तरफ नहीं जाना चाहता है वो अधिक से अधिक आकर्षित हो सके, एक्सपीरियंशियल लर्निंग के माध्यम से पूरी दक्ष हो सके और वो अपना व्यवसाय खुद शुरू कर सके। इतना दक्ष बनाने का हमारा उद्देश्य।
जी, मतलब दक्षता के साथ बहुत सारे ज़मीनी स्तर पर वो जुड़ा हो।
जुड़ा हो।
डॉक्टर साहब, हम इस पर बात आगे करें, फिलहाल हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक और इसके बाद डॉक्टर Arvind Kumar जी से बात जारी रहेगी। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Khas Mulakat और हम बातचीत कर रहे हैं देश की कृषि शिक्षा के बारे में डॉक्टर Arvind Kumar जी से। सर, आपने पिछले उसमें कई बातें बताई।
जी।
हम आ रहे हैं कि जो कृषि शिक्षा है या खेती जो है ये बेसिकली राज्य का विषय है और राज्य सरकारें ही जिम्मेदार हैं इसके लिए। लेकिन यहाँ जब आपका जो भारत सरकार के स्तर पर जो राज्यों के जो विश्वविद्यालय हैं कृषि के या कृषि शिक्षा के जो कॉलेज हैं, उनके लिए क्या क्या भूमिका क्या रहती है जो है?
देखिए, भारत सरकार का भी अपना दायित्व है। भारत सरकार का दायित्व है कि क्वालिटी एश्योरेंस हो, गुणवत्ता शिक्षा मिले, क्योंकि भारत के किसी भी कोने में यदि हमारा विद्यार्थी जाता है और उसमें दक्षता नहीं है, उच्च गुणवत्ता नहीं है, तो निश्चित रूप से वो जो कृषि के लिए, जो शिक्षा के लिए कार्य करना है वो नहीं कर पाएगा। इसीलिए क्वालिटी को बनाए रखने के लिए हमारा कंट्रोल मैकेनिज्म है, हम कोऑर्डिनेट करते हैं। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद कृषि शिक्षा में गुणवत्ता के लिए एक्रेडिटेशन करती है, कॉलेजेस का, प्रोग्राम्स का, यूनिवर्सिटीज़ का, और इसके साथ ही साथ जो हमारा बजट है वो भी कृषि शिक्षा के लिए निर्धारित होता है। और भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में लगभग 20% बजट कृषि शिक्षा पर ही व्यय किया गया। इसमें जैसे स्टूडेंट्स एम्यूनिटीज़ हैं, स्टूडेंट्स फैसिलिटीज़ हैं, हॉस्टल्स हैं, लाइब्रेरी हैं, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हैं, क्लासरूम हैं, स्मार्ट क्लासरूम बनाने के लिए, जो हमारे एग्जामिनेशन हॉल बनाने के लिए, यानी स्टूडेंट्स एम्यूनिटीज़ जो भी होगी, ऑल इंडिया लेवल पर हर वर्ष हम एग्री स्पोर्ट्स का आयोजन करते हैं। इसी प्रकार से कल्चरल डाइवर्सिटी को रिफ्लेक्ट करने के लिए एग्री फेस्ट का आयोजन करते हैं। और यूनिफॉर्मिटी कोर्स करिकुलम के लिए हम वर्ष में एक बार निश्चित रूप से वाइस चांसलर के साथ मीटिंग करते हैं, दो बार भी कर सकते हैं लेकिन एक बार तो कम से कम करते हैं। और डीन सभी बैठ के तय करते हैं कि किस प्रकार से जो हमारा कोर्स करिकुलम स्ट्रक्चर है इसमें बदलाव लाया जाए। और जैसे अभी पांचवी डीन्स कमेटी अभी बनी हुई है, उसका कार्यक्रम अभी चालू हो गया है और अभी हम जल्दी ही एक इंडस्ट्री से किस प्रकार से कोर्सेज को लिंक किया जा सके, किस प्रकार से और अधिक उन कोर्सों को सामयिक बनाया जा सके, जिससे कि जो हमारे स्टूडेंट्स मार्केट में जाते हैं और अच्छा एम्प्लॉयमेंट उनको मिल सके। इन सभी चीज़ों को देखते हुए बहुत सारा क्लाइमेट में बदलाव आया है, नई नई टेक्नोलॉजी आई हैं, जैसे नई नई टेक्नोलॉजी की आज हम बात करते हैं। तो ये जो हमारे साइंस में चेंजेज हुए हैं ताकि हम ग्लोबल स्टैंडर्ड्स को मीट कर सकें, इसके लिए यूनिफॉर्मिटी, कोर्स कुरिकुलम में बदलाव और practical bias, quality assurance, accreditation, ये सारे कार्य भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा किए जाते हैं। इसके साथ ही साथ हम राष्ट्रीय स्तर पर ऑल इंडिया एंट्रेंस एग्जामिनेशन भी करते हैं।
जी।
इसका पर्पज़ ये है कि आज हमारे विश्वविद्यालय में बहुत ज़्यादा इनब्रीडिंग हो रहा है, बच्चा वहीं से एजुकेशन पाता है, वहीं पर शिक्षक हो जाता है। हमारा प्रयास है कि एक राज्य से दूसरे राज्य में बच्चा जाए, उसके लिए हम नेशनल टैलेंट स्कॉलरशिप भी देते हैं। और हमने देखा कि पिछले चार वर्षों में एग्रीकल्चर में बहुत अट्रैक्शन हुआ है। जो चार साल पहले ऑल इंडिया एंट्रेंस एग्जामिनेशन में लगभग चालीस हज़ार बच्चे बैठते थे, आज हमारे एंट्रेंस एग्जामिनेशन में गत वर्ष एक लाख साठ हज़ार बच्चे बैठे हैं और टैलेंटेड स्टूडेंट्स अट्रैक्ट हो रहे हैं। इसका अभिप्राय यह है कि जो हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर में बहुत अधिक अभी सुधार हुआ है और इसके साथ ही साथ जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी क्रिएट हो रही हैं। इनपुट सेक्टर में भी बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हो रही हैं, बैंक सेक्टर में भी बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हो रही हैं। तो हर सेक्टर में एग्रीकल्चर में जो हमारे ग्रेजुएट्स हैं वो आगे आ रहे हैं, अपना भी वो एंटरप्रेन्योरशिप स्किल लेके व्यवसाय करने के दिशा में भी कदम बढ़ा रहे हैं। तो बहुत सारे शिक्षा में बदलाव हुए हैं और ये हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट का यही प्रयास रहता है कि हम राज्यों को किस प्रकार से दिशा निर्देश दे सकें, किस प्रकार से अधिक से अधिक उनका गुणवत्ता में मदद कर सकें।
डॉक्टर साहब, जो आपने बताया ये इससे लगता है कि जो एक आम समस्या जो है डॉक्टर साहब आ रही है कि जो युवा है जो खेती से भाग रहा है, लेकिन दूसरी तरफ जब हम ये एस्पेक्ट देखते हैं जब कृषि विश्वविद्यालयों की, तो जो अभी जो एक कि शहरी जो युवा है वो भी खेती बाड़ी की ओर उनका रुझान हो रहा है जो है, और और किस तरह के बदलाव इस बीच में आए हैं डॉक्टर साहब जो आपको दिख रहे हैं जो?
जी। देखिए, ये तो अच्छी बात है कि आज हमारा बदलाव हो रहा है और हमारे विश्वविद्यालय को भी और अधिक बदलाव करना पड़ेगा। गुणवत्ता में यद्यपि भारत सरकार काफ़ी सहायता करती है, लेकिन राज्य सरकारों को भी इसमें आना पड़ेगा। राज्य सरकारों को भी जो अपेक्षित कार्यक्रम में सुधार के लिए, गुणवत्ता में सुधार के लिए और अधिक इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। अभी राज्य सरकारों द्वारा उतना इन्वेस्टमेंट कृषि विश्वविद्यालय को नहीं किया जाता है। तो एक तो ये मुद्दा है कि किस प्रकार से हम और अधिक राज्य सरकारों को प्रेरित करें कि इसमें कृषि शिक्षा के या कृषि में और अधिक इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि इसका लाभ हमें निश्चित रूप से देखने को मिलता है। कुछ राज्यों में बहुत अच्छा प्रोग्राम चला है। आपने देखा कि गुजरात में जो एक महीने कृषि रथ का कार्यक्रम चलता है, जो हम उनके प्रोग्राम हैं उनको किसानों तक ले जाते हैं, उसका लाभ निश्चित रूप से ग्रोथ रेट में मिला है। कुछ राज्यों ने अच्छा प्रयास किया है, लेकिन हमारा है कि इसी प्रकार सभी राज्य करें जिससे कि कृषि शिक्षा के साथ साथ जो ज्ञान है वो त्वरित गति से किसानों को भी मिल सके, तभी उसका लाभ होगा। क्योंकि कृषि को तभी लाभ होगा जब हमारा किसान उन्नत तरीके जो हमने वैज्ञानिकों ने विकसित किए हैं कम समय में उसको अपना लें। तो इस दिशा में और अधिक प्रयास करने की आवश्यकता
ये जो डॉक्टर साहब ने कहा कि ये सही है कि बातें बार बार होती है कि जो जो ज्ञान है जो वो जब तक ज़मीन पर नहीं पहुंचेगा तब तक वो बहुत वो नहीं। किसी विश्वविद्यालयों का भी इसमें काफ़ी योगदान है जैसे कि आपने कहा, और इन इन्होंने जो है ज़मीन तक ले आने में किसान मेले और बहुत सारे, उसके साथ साथ डॉक्टर साहब जो कृषि विज्ञान जो कृषि विज्ञान केंद्रों का नेटवर्क भी है, जो वो भी आप ही लोगों की ओर से आया हुआ नेटवर्क है। इन सब का एक चीज़ जानना चाहेंगे डॉक्टर साहब कि जब राज्यों की बात आती है तो जो पहले एक कृषि विस्तार का तंत्र खड़ा हुआ वो धीरे धीरे कमज़ोर हो गया, जैसा डॉक्टर परोदा भी कह रहे थे कि जो है अब उनको वो कमज़ोर होने लगा।
बिल्कुल ठीक बात।
आपके हिसाब से ये ज़रूरी है कि ये विस्तार तंत्र किस तरह से मजबूत हो?
ये जी, इसके लिए जो आपने सही कहा, अभी जो हमारे फार्म साइंस सेंटर है जिनको कृषि विज्ञान केंद्र कहते हैं, हमारे हर ज़िले में देश के और कुछ ज़िलों में दो भी हैं जो बड़े ज़िले हैं, तो आज हमारे पास 641 कृषि विज्ञान केंद्र हैं। और ये एक हमारा एक ऐसा सशक्त माध्यम बना है, इसको हम स्ट्रांग और बनाने जा रहे हैं बारहवीं पंचवर्षीय योजना में, कि इसके माध्यम से किसानों को हमारा तकनीकी ज्ञान त्वरित गति से मिल सके और जो उनकी शंकाएं समाधान हैं वो तुरंत उनका समाधान हो सके। एक और भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा जो क्लाइमेट बदलाव के क्षेत्र में जो हमारे national initiative climate resilient agriculture ये भी चलाया गया और इसमें भी जो हमारे ज़िले हैं उनको एडवाइजरी दी गई और इसके परिणाम ये निकले हैं कि आज हमारे जब मानसून कम होती है या क्लाइमेट में बदलाव आता है या तापक्रम बढ़ता है तो उनको त्वरित गति से उनको जानकारी मिल जाती है, जिससे कि हमारा जो क्लाइमेट का इम्पैक्ट कम रहता है। और इसमें नई नई शोध के लिए भी एजुकेशन डिपार्टमेंट द्वारा, डिवीज़न द्वारा हमारे जो निच एरिया है, जो हमारे एक्सीलेंस हैं, जो अच्छे वैज्ञानिक हैं वहाँ पर, तो हमने निच एरिया ऑफ एक्सीलेंस भी बनाए हैं। और विशेष रूप से आज आवश्यकता इस बात की भी है कि जो हमारी फैकल्टी है वो जो नई नई जानकारी किस तरह से हासिल कर सके, इसके लिए हमारे देश विदेश से लिंकेज हो सकें, इसके लिए भी capacity building, human resource development के लिए हम ट्रेनिंग प्रोग्राम्स चलाते रहते हैं और centre of advance faculty training है। इसके अतिरिक्त अभी हमने एक नेशनल agriculture education प्रोजेक्ट का प्रारूप तैयार किया है और ये वर्ल्ड बैंक की सहायता से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी इसको एक्सेप्ट कर लिया है, प्लानिंग कमीशन से भी एग्री हो गया है। तो इस प्रकार से अब हम ये नेशनल agriculture education प्रोजेक्ट के माध्यम से जो हमारे रिफॉर्म्स हैं, जो हमारा कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम है, centre of advance faculty advance faculty training को और सुदृढ़ करना, और जो हमारे सेंटर ऑफ एक्सीलेंस हैं कुछ क्षेत्रों में जहाँ पर कि क्रिटिकल एरियाज हैं, उनको और अधिक सुदृढ़ बनाना, ये सारे हमारे कार्यक्रम हो सकेंगे। और एन ई पी जो नेशनल agriculture education प्रोजेक्ट है, इसके आने से जो हमारे इंटरनेशनल लिंकेजेज हैं उसमें बहुत अधिक सुधार हो सकेगा। आपको याद होगा कि जब पंतनगर विश्वविद्यालय बना था तो यूनाइटेड स्टेट्स से काफ़ी वैज्ञानिक वहाँ पर आते थे और यहाँ से भी काफ़ी वैज्ञानिक हमारे जाते थे, जिसका लाभ उस विश्वविद्यालय को बहुत मिला है और उसका स्ट्रांग बेस बना है। तो इसी प्रकार से कंटिन्यूअस डायलॉग उन क्षेत्रों में जहाँ पर कि हमें आवश्यकता है, हमारे वैज्ञानिक वहाँ से जाएँ और जो ग्लोबल हमारे कॉम्पिटेंट वैज्ञानिक हैं वो भी यहाँ पर आएँ, तो अच्छा लिंकेज हो सके, नई नई प्रोजेक्ट बन सकें और टीचिंग स्टैंडर्ड्स हमारे और अच्छे बन सकें। इस दिशा में हमारा बारहवीं पंचवर्षीय योजना में और अधिक प्रयास रहेगा।
डॉक्टर साहब, आपसे बहुत चीज़ें जानने को मिला और जो कृषि शिक्षा की जो दिशा है, एक आखिरी सवाल डॉक्टर साहब जानना चाहेंगे कि जो बारहवीं योजना है उसमें किन चीज़ों पर सबसे ज़्यादा फोकस आप लोगों ने किया है और जो आगे हम आ, आ, मतलब 2017 से 20 के दौरान हम कैसा तस्वीर जो है देख सकेंगे कृषि शिक्षा की?
जी, जी आज देखिए देश में एक तो मैंने बताया कि इनब्रीडिंग है, दूसरा फैकल्टी हमारा बहुत से कम है। आज भी बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ में 40 से 45 प्रतिशत पोस्ट खाली पड़ी हुई हैं, कॉम्पिटेंट फैकल्टी नहीं है। तो ह्यूमन रिसोर्स अगर हमारा, देखिए विश्वविद्यालय में अच्छे गुणवत्ता की शिक्षा देने के लिए अच्छे शिक्षक का होना बहुत ज़रूरी है। अच्छे शिक्षक के लिए हम किस प्रकार से उनको ह्यूमन रिसोर्स को और डेवलप कर सकते हैं, जहां उनके वीक एरियाज हैं उनमें हम स्ट्रेंथन कर सकें, इस दिशा में बारहवीं पंचवर्षीय योजना में विशेष प्रयास कर रहे हैं। इसके अलावा जो हमारा स्टूडेंट रेडी कार्यक्रम है, यानी विद्यार्थी को हम रूरल एग्रीकल्चरल वर्क एक्सपीरियंस के साथ साथ एंटरप्रेन्योरशिप स्किल भी बना सकें और इंडस्ट्री के ट्यून भी कर सकें, इंडस्ट्री से भी लिंकेज स्थापित कर सकें। तो ये सारी चीज़ें स्टूडेंट रेडी प्रोग्राम हमने नया 50 करोड़ का इसमें व्यय करेंगे बारहवीं पंचवर्षीय योजना में। जो हमारे स्टूडेंट्स अच्छे हैं उनके लिए भी स्पेशल स्कॉलरशिप चलाए जाएंगे। इंटरनेशनल फेलोशिप को भी ये बढ़ाया गया है, 30 इंटरनेशनल फेलोशिप दिए गए हैं बारहवीं पंचवर्षीय योजना में, जिससे कि हमारे जो अच्छे स्टूडेंट्स हैं, जो अच्छे टीचर्स हैं, जो हमारे यंग हैं, वो विदेशों में जाके पीएचडी कर सकें। तो बहुत सारे हमारे ऐसे प्रोग्राम चलाए गए हैं जिससे कि हमारा बारहवीं पंचवर्षीय योजना में कृषि शिक्षा के क्षेत्र में और अधिक गुणवत्ता सुधार होगा। और भारत सरकार का विशेष रूप से ये प्रयास है कि भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के माध्यम से और अधिक कृषि शिक्षा के दिशा में इन्वेस्टमेंट किया जाए और अधिक इसको सुदृढ़ बनाया जाए। और मुझे निश्चित रूप से मेरा मानना है कि ये जो भारत सरकार का प्रयास है इस क्रम में बहुत ही लाभदायक सिद्ध होगा और ये हमारे कृषि की जो हमारे देश की अर्थव्यवस्था है इसको और मजबूत करेगा। और हमारा देश आज खाद्य खाद्यान्न में तो आत्मनिर्भर है ही है, लेकिन जो हमारे दलहन और तिलहन में अभी उतना नहीं है, तिलहन हम विदेश से आयात करते हैं, उसमें भी और अधिक कारगर सिद्ध हो सकेगा। और इसके साथ साथ जो हमारा माल न्यूट्रिशन का फैक्टर है, आज हम आत्मनिर्भर तो हैं लेकिन हमारा आज न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी नहीं है, उसमें भी अपना अहम योगदान दे सकेगा। तो इस प्रकार कृषि शिक्षा का हमारे देश में बहुत बड़ा योगदान होने जा रहा है और भारत सरकार इस संबंध में निश्चित रूप से भी सजग है और भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा समस्त कार्यक्रम ऐसे चलाए जाएंगे जिससे कि और अधिक हमारे किसानों को और हमारे युवकों को अधिक से अधिक लाभ मिले।
डॉक्टर साहब, हम ये मान सकते हैं कि जो मौजूदा दिशा है वो बहुत सही है और जो प्रयास किए जा रहे हैं बारहवीं पंचवर्षीय योजना में वो आने वाले समय में जो मील का पत्थर साबित हो सकते हैं।
जी।
इस एपिसोड में फ़िलहाल यहीं तक, आगे मिलेंगे किसी और ख़ास मेहमान के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।